आज हम आप लोगों को class 12 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, चमगादड़ द्वारा परागण कहलाता है, यानी बैट के द्वारा होने वाला पॉलिनेशन कौन सा है। इसमें से चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसमें से सही ऑप्शन को चुनना है। सोचिए और बताइए कि चमगादड़ के द्वारा कौन सा परागण होता है, यानी चमगादड़ के द्वारा होने वाले परागण को क्या कहा जाता है। ऑप्शन सही होगा इसमें से बी वाला, किरोपेटेरोफिली। किरोपेटेरोफिली चमगादड़ द्वारा होने वाला परागण होता है। जबकि जो पहला ऑप्शन है आर्निथोफिली, आर्निथोफिली क्या है? बर्ड पॉलिनेशन होता है, यानी पक्षी द्वारा परागण की क्रिया को आर्निथोफिली कहा जाता है। और जल द्वारा परागण की क्रिया को हाइड्रोफिली कहा जाता है। जल के द्वारा जो परागण होता है उसे क्या कहते हैं? हाइड्रोफिली कहते हैं। अब बचा एक ऑप्शन सी वाला एंटोमोफिली, तो कीटों के द्वारा होने वाले परागण को एंटोमोफिली कहा जाता है। कीट परागण को क्या कहते हैं? एंटोमोफिली कहते हैं। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोंघे द्वारा परागण को कहते हैं या घोंघे द्वारा परागण कहलाता है, क्या कहलाता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सोचिए और बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। घोंघे के द्वारा होने वाले परागण को मेलिकोफिली कहते हैं, मेलिकोफिली। जबकि जो हाइड्रोफिली है ये जल परागण होता है, और जो एनिमोफिली है ये वायु परागण होता है। एनिमोफिली वायु परागण, हाइड्रोफिली जल परागण, और घोंघे के द्वारा मेलिकोफिली। जूफिली बचा हुआ है। जूफिली यानी जंतु परागण को जूफिली कहा जाता है, जो जंतु परागण होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह स्थान जहां बीजांड बीजांड वृंत से जुड़ता है कहलाता है। बीजांड यानी ओव्यूल जो होता है वो बीजांड वृंत से जहां पर जुड़ता है उसे क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, निभाग, बीजांड द्वार, बीजांड काय, नाभिका। क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी वाला, नाभिका कहा जाता है। नाभिका। निभाग या चैलाजा बीजांड अथवा ओव्यूल का आधार होता है। जो निभाग है या इसको चैलाजा भी कहा जाता है, ये बीजांड अथवा ओव्यूल का क्या है? बेस होता है, आधार होता है। और इंटेग्यूमेंट के बेस पर एक छोटा सा छिद्र होता है। जो इंटेग्यूमेंट होता है वो ओव्यूल में, उसके बेस पर एक छोटा सा छिद्र होता है जिसे बीजांड द्वार अथवा माइक्रोफिल कहा जाता है। बीजांड द्वार अथवा माइक्रोफिल। और बीजांड या ओव्यूल की मेन बॉडी जो होती है, मेन बॉडी बीजांड की, उसे बीजांड काय अथवा न्यूसेल्स कहा जाता है। बीजांड काय अथवा न्यूसेल्स। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
पराग नलिका का बीजांड द्वार से बीजांड काय में प्रवेश कहलाता है। पराग नलिका का बीजांड द्वार से बीजांड काय में प्रवेश कहा गया है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। ऑप्शन सही होगा इसमें से पहला वाला पोरोगैमी कहलाता है, पोरोगैमी। और तीन ऑप्शन जो बचे हुए हैं इनके बारे में आपको बता देते हैं। इसके पहले आपको बता दें जो पोरोगैमी है, पोरोगैमी को अंडद्वारीय प्रवेश भी कहा जाता है। हिंदी में क्या कहते हैं? अंडद्वारीय प्रवेश, जिसमें जो पॉलन ट्यूब होती है, पॉलन ट्यूब यानी पराग नलिका होती है, वो बीजांड द्वार अथवा माइक्रोफिल से प्रवेश करती है। और जो मीसोगैमी है, मीसोगैमी में पराग नलिका अथवा पॉलन ट्यूब ओव्यूल के इंटेग्यूमेंट से एम्ब्रियो में प्रवेश करती है। और अलग अलग समय पर नर तथा मादा जननांगों की परिपक्वता को डाइकोगैमी कहा जाता है। अलग अलग समय पर, यानी अलग समय पर नर अंग परिपक्व हो, अलग समय पर मादा अंग परिपक्व हो, तो उसे क्या कहते हैं? डाइकोगैमी कहा जाता है। और कई पौधों के पुष्पों के बीच पर परागण की क्रिया को जीनोगैमी कहा जाता है। जब कई पुष्पों के बीच पर परागण होता है, क्रॉस पॉलिनेशन होता है, तो उसको जीनोगैमी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, बिना निषेचन फल के विकास को कहते हैं। निषेचन ना हो लेकिन फल का विकास हो जाए तो उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन सही होगा इसमें से बी वाला, अनिषेक फलन कहा जाता है। अनिषेक फलन पर, अनिषेक जनन पर, इन सब पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो अनिषेक फलन इसमें सही हुआ, मतलब फर्टिलाइजेशन के बिना ही फल बन जाए तो उसे ही अनिषेक फलन अथवा अंग्रेजी में पार्थिनोकार्पी कहा जाता है। अनिषेक फलन को पार्थिनोकार्पी, यानी बिना फर्टिलाइजेशन के ही फल का निर्माण हो जाता है तो उसे को क्या कहते हैं? पार्थिनोकार्पी कहा जाता है। और अनिषेचित अंड से भ्रूण बनने की क्रिया को अनिषेक जनन कहा जाता है अथवा पार्थिनोजेनेसिस कहा जाता है। अनिषेक जनन को पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं, यानी बिना निषेचन के ही अंडे से भ्रूण बन जाए तो उसे अनिषेक जनन कहते हैं। ओवम से एम्ब्रियो बन जाए तो उसे ही अनिषेक जनन कहा जाता है। निषेचन ना हो लेकिन अंडे से भ्रूण बन जाता है तो उसे अनिषेक जनन कहा जाता है। और बिना निषेचन के ही बीज बन जाए तो उसे एगैमोस्पर्मी कहते हैं। बिना निषेचन के बीज का निर्माण हो जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? एगैमोस्पर्मी कहा जाता है। और हेट्रोस्टाइली परागण अथवा पॉलिनेशन के लिए अनुकूलन फैक्टर होता है, अनुकूल कारक होता है जो हेट्रोस्टाइली है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेचन की खोज किसने की थी? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। पूछा गया है निषेचन की यानी फर्टिलाइजेशन को किसने डिस्कवर किया था, तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, स्ट्रासबर्गर ने निषेचन की खोज की थी। और इसमें से जो पहला ऑप्शन है नवासिन, तो नवासिन ने सन अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में द्विनिषेचन की खोज की थी या डबल फर्टिलाइजेशन और त्रिसमेकन की खोज की थी। किसने? नवासिन ने। और जो ल्यूवेनहॉक हैं, ल्यूवेनहॉक ने सन 1719 ईस्वी में बहुभ्रूणता यानी पॉलीएम्ब्रियोनी की खोज की थी, पॉलीएम्ब्रियोनी। और जो रॉबर्ट हुक हैं, रॉबर्ट हुक ने कोशिका अथवा सेल की खोज की थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी स्ट्रासबर्गर सही, यानी सबसे पहले स्ट्रासबर्गर ने सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में निषेचन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब बीजांड में बीजांड वृंत, निभाग तथा बीजांड द्वार एक ही सीधी रेखा में होते हैं या एक ही सीध में होते हैं, बीजांड को क्या कहा जाता है? एनाट्रोपस, आर्थोट्रोपस, हेमिएनाट्रोपस, एम्फीट्रोपस, क्या कहेंगे? ऑप्शन सही होगा इसमें से बी आर्थोट्रोपस कहा जाता है, आर्थोट्रोपस। और आपको बता दें कि जो इसमें से एनाट्रोपस है, एनाट्रोपस में बीजांड उल्टा होता है और इसमें जो बीजांड द्वार होता है और निभाग होता है वो एक सीधी रेखा में होते हैं। और जो एम्फीट्रोपस है, एम्फीट्रोपस में ओव्यूल अनुप्रस्थ स्टेज में बीजांड वृंत के साथ समकोण बनाता है और एम्ब्रियो सैक घोड़े के नाल जैसा मुड़ा हुआ होता है, जैसे घोड़े की नाल होती है वैसे ही मुड़ जाता है। और हेमीट्रोपस में बीजांड द्वार तथा निभाग एक सीधी लेकिन क्षैतिज रेखा में स्थित होते हैं, यानी इसमें माइक्रोफिल और चैलाजा एक सीधी क्षैतिज रेखा में होते हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जब एक भ्रूण कोश में भ्रूण की संख्या एक से अधिक होती है तब उस स्थिति को क्या कहा जाता है? यानी एक भ्रूण कोश है और उसमें भ्रूण की संख्या एक से अधिक है तो उस स्थिति को क्या कहेंगे? तो उसे बहुभ्रूणता कहा जाता है, यानी पॉलीएम्ब्रियोनी कहा जाता है। पॉलीएम्ब्रियोनी को हिंदी में बहुभ्रूणता कहते हैं, मतलब सीड में एक से अधिक एम्ब्रियो बनने को ही पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। और ये अधिकतर किसमें होता है? तो अधिकतर जो जिम्नोस्पर्म पौधे होते हैं उसमें पॉलीएम्ब्रियोनी पाई जाती है। और पॉलीएम्ब्रियोनी की खोज अगर पूछा जाए तो पॉलीएम्ब्रियोनी की खोज एंटोनी वान लीवेनहॉक ने सन 1719 ईस्वी में की थी। और आपको बता दें कि सामान्य रूप से होने वाले लैंगिक जनन को एम्फीमिक्सिस कहा जाता है। सामान्य रूप से जो लैंगिक जनन होता है उसे एम्फीमिक्सिस कहा जाता है। और बिना निषेचन के बीज बनने की क्रिया को एगेमोस्पर्मी कहते हैं। निषेचन ना हो, बीज बन जाए तो उसे एगेमोस्पर्मी कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक फूल के परागकण उसी पौधे के दूसरे फूल के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं, इस प्रकार के परागण को क्या कहा जाता है? इस प्रकार के पॉलिनेशन को क्या कहेंगे? ऑप्शन सही होगा इसमें से सी वाला, जिटेनोगैमी कहते हैं। जिटेनोगैमी मतलब जब एक पौधे के पुष्पों के बीच पर परागण अथवा क्रॉस पॉलिनेशन की क्रिया होती है तो उसे ही जिटेनोगैमी कहा जाता है। जबकि जो ऑटोगैमी है, ऑटोगैमी में क्या होता है कि इसमें जब एक फूल के परागकण दूसरे फूल के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे ही ऑटोगैमी कहा जाता है। ऐसे ही जो द्विलिंगी पुष्प होते हैं, द्विलिंगी पुष्प जो कभी नहीं खिलते हैं, ऐसे पुष्प जो कभी नहीं खिलते हैं लेकिन वो द्विलिंगी हों, उनमें होने वाले परागण को क्लीस्टोगैमी कहा जाता है, क्योंकि वो हमेशा बंद ही रहते हैं तो उनमें जो परागण होता है उसको क्लीस्टोगैमी कहते हैं। और विभिन्न पुष्पों के बीच पर परागण की क्रिया जो होती है उसे जीनोगैमी कहा जाता है, जीनोगैमी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज के उस अंकुरण को जिसमें बीजपत्र भूमि के ऊपर आ जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? अधोभूमिक, भूम्योपरिक, सजीव प्रजवता, इनमें से कोई नहीं। आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, भूम्योपरिक कहा जाता है। यानी बीज का ऐसा अंकुरण जिसमें जो बीज पत्र होते हैं वो भूमि के ऊपर निकल आते हैं, उस, उसे भूम्योपरिक कहा जाता है। और यदि बीजपत्र भूमि के अंदर ही रह जाएं तो उसे अधोभूमिक कहा जाता है, अधोभूमिक।
आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में नए क्वेश्चन के साथ आएंगे। धन्यवाद।